हेलो दोस्तों क्या आपको पता है कि एस्ट्रोनॉट्स इस्पेस इफटेशन में फ्लोट क्यों करते हैं आप कहेंगे जीरो ग्रैफटी के कारड लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं होता या एक मित के अलावा और कुछ नहीं है क्योंकि इस्पेस इफटेशन हमारा 408 किलो मेटर दूर बस है जहांपर 90% ग्रैवटी कोर्क करता है का मतलब अगर हम धरती पर 100 किलो वे करेंगे तो इस्पेस इफटेशन पर 90 किलो या उससे 88 किलो हो सकता है लेकिन हम फ्लोट नहीं कर सकते हैं दोस्तों इसके पीछे कारड है माइक्रो ग्रैवटी तो माइक्रो ग्रैवटी तब हम फिल करते हैं जब हम और हमारे आस पास की बस्तुएं सेम स्पीड से नीचे जा रही होती है दोस्तों या इस्पेस इफटेशन और वो फ्री फॉल में रहते हैं अबे दोस्तों आप पूछेंगे कि space iftation जब free fall में रहता है तो धर्ती से टकराता क्यों नहीं दोस्तों इसका करड़ है धर्ती का करवेचर दोस्तों आप इसे इस examper समझ सकते हैं यहाँ एक कोई person है वहाँ कोई पत्थर फेकता है और वह जाकर यहाँ धर्ती पर गिर जाता है क्योंकि उसकी velocity कम हो जाती है लेकिन दोस्तों जो space iftation होता है उसकी velocity इतनी जादे होती है जिससे उसके गिरने का समय और धर्ती का करवेचर मैच कर जाता है जिससे वह गिरता ही नहीं है जैसे हम इस diagram में देख सकते हैं दोस्तों अगर आपको यह topic सोज में आया हो तो मैं दोस्तों के साथ share करें सब्सक्राइब करें और बेल आकें जरू दबादें जिससे आपको नए वीडियो तरन मिल जाए